खबरों का बाजार गर्म है कि महिला खिलाडियों की अमेशा से मुलाकात के बाद अब कुछ बड़ा होने वाला है लगातार बिग ब्रेकिंग चलाई जा रही है कि अमेशा से मिले महिला खिलाडी अब कुछ बड़ा करने की तयारी है तो इस खबर में आपको बताऊंगी कि कुछ बड़ा होने वाला है या पिर की नई होने वाला है मीटिंग हुई है अमिश्या से मैला की लाडियों की या पिर की नई हुई है और अगर मीटिंग हुई है तो मीटिंग में क्या हुआ है साक्षी मलेक ने अमिश्या से मुलाकात को लेकर क्या कुछ का है पूरा बयान आपको बताएंगे और इसी के साथ ये भी बताएंगे कि कैसे चानक के कहें जाने वाले अमिश्या के सपने चकना चूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं तो साक्षी मलेक के किस बयान के बाद से बवाल खड़ा हो गया और अमिश्या की मीटिंग में क्या कुछ हुआ है सब कुछ इस पच दिखाई दे रहा है बयान सुनाने से पहले एबीपी की खबर देखे इसमें लिखा हुआ है कि डेसलर्स प्रोटेस्ट पहलवानों ने दो घंटे तक अमिश्या से की मुलाकात क्या है सच्चाई तो सच्चा ही जानिएगा जब कबर में लिखी है तो आप भी एरान हो जाएंगे कि गोधी मीडिया टी आर्पी के चक्कर में क्या कुछ चर्थ करता है हबर में देखे लिखा है कि बिजेपी सांसत ब्रभूशन शरण सिंग के खिलाव पहलवान लगातार अपनी मांगों को लेकर डटे हुए है कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि पहलवानों ने शनिवार यानि कि तीन जून को ग्रह मंत्री अमेशा से मुलाकात की लेकिन एबीपी नियूज इस मीटिंग की पुष्टी नहीं करता है तो ये लोग पुष्टी वले ही नहीं करते हैं कि मीटिंग हुई है कि नहीं हुई है लेकिन लगातार खबरे चलाई जा रही है कि ग्रह मंत्री अमेशा से मुलाकात के बार अब ये पहलवानों का धरना खत्म हो जाएगा और सिर्फ इतना इने खबर चला भी दी गई कि साक्षी मलिक ने तो इस धरने से खुद को पीछे कर लिया है रिपब्लिक भारत की खबर देकिस में लिखा है रेसलर्स प्रोटेस्ट अमिशा से मीटिंग के बाद ब्रिजबूशन के खिलाफ आंदोलन से पीछे हटी साक्षी मलिक धरना किया खत्म खबर हम आपको दिखा चुके हैं कि साक्षी मलिक इन सारी खबरों को फेक बता चुकी है उन्होंने खंडन कर दिया है कि हमने किसी भी तरीके से कोई धरना खत्म ने किया हैं भले ही अपनी रेलवे की नौकरी पर वापस लोट गए है तो इसका मतलब यह नहीं है कि धरना खत्म हो गया है साक्षी मलिक ने भी खंडन किया बजरंग उन्या ने भी इन खबरों का खंडन किया फेक न्यूस बताया फर्जी खबर बताया लेकिन फिर भी गोधी मीडिया अपनी हरकतों से बाज नहीं आया प्यारपी के चक्कर में मसाला परोसा जा रहा है लगातार खबरे चलाई जा रही है कि अमिश्या से मुलाकात के बाद अब कुछ बड़ा होने वाला ये धरना खतम होने वाला है खबरे तो यहां तक चला दी गएंगे कि अमिश्या से माफी मांग ली है इन लोगों ने और अ पूरे होने का इंतजार करेंगे फिलाल में आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसका खंडन करने के लिए साक्षी मलिक ने एक और बयान दिया है और साक्षी मलिक यह बातचीत थी इस बात पर तो महर लग गई कि अमेश्या से मिलने के लिए महिला पहलवान गई थी आगे इसमें लिखाए कि हमारी किवल एक ही मांग है और वह है उन्हें ब्रजबूशन सरण सिंग को गिरफतार किया जाए लेकिन मांग पर हम अपनी काय में एक ही मांग है कि प्रजबूशन को गिरफतार किया जाए कहा जा रहा है ना कि कुछ बड़ा होने वाला अश्या अपनी चाड़क की नीती चला देंगे तो चाड़क की नीतियां पर कैसे फेल हो गई साक्षी मलिक के बयान से अपंदाजा लगा सकते हैं आगे इस में लिका है कि मैं विरोध से पीछे नहीं हटी हूँ मैंने रेलवे में OSG के रूप में अपना काम पर से शुरू कर दिया है मैं स्पस्ट कर देना चाहती हूँ कि जब तक हमें नयाय नहीं मिल जाता तब तक हम विरोध करते रहेंगे हम पीछे नहीं हटेंगे उसने नाबालिक लड़की कोई प्रात्मी की वापस नहीं ली है या सब फर्जी है एनाई के साथ बातचीप में पहलबान साक्षी मलिक तो उन्होंने कह दिया नाहीं नाबालिक ने अपना बयान वापस लिया है और नाहीं मैं धरने से पीछे हटी हूँ फर्जी खबरें ना चलाईए ये सब कुछ फेक निउस है सबसे बड़ी बात या पर साक्षी मलिक ने ये भी कह दिया है कि जो हमारी मुलाकात हुई हमिश्या से तो ऐसा नहीं है कि कोई हाई लेवल मीटिंग हो गई है या फिर कि धरने को खतम करने का हमने पैसला ले लिय ना ये धरना खत्म हुआ है और अगर खत्म होगा भी तो सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी मांग जो कि ब्रिजभूशन की गिरफतारी है वो जब हो जाएगी उसके बाद ही हम पीछे हटेंगे जब तक हमें नयाई नहीं मिलेगा ये धरना जारी रहेगा तो इस बयान से अब अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से कतित तोर पर अमेश्या के सारे के सारे सपने चक्तना चूर होते वे दिखाई दे रहे हैं क्योंकि लगातार ये हवा बनाने की कोशिश तो की गई कि अमेश्या अब बीच में आ गए अब तो कुछ खेल होने वाला है धरना ख पच्छे से जानते हैं लेकिन ये हवा बनाना खेल करना बड़ी बड़ी खबरें चलाना बिग ब्रेकिंग चलाना टी आर्पी के चक्कर में मसाला परोसना सब कुछ भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है लगातार गोधी मीडिया एक्सपोज हो रहा है जो ब्रजभूशन को लेकर धरना चल रहा है उसकी खबरों को लेकर लेकिन फिर भी ये लोग अपनी अरकतों से बाज नहीं आते हैं कभी कहते हैं कि नावालिक ने अपना बयान वापस ले लिया है कभी कहते हैं कि साक्षी मले की वापस चली गई कभी दिल्ली पुलिस की चार्शीट को लेकर पेक न्यूस पहलाई जाती है हर एक पेक न्यूस एक्सपोज हो रही है लेकिन फिर भी गोधी मीडिया तो गोधी मीडिया है खैक, अमेश्या को लेकर कैसे हवा बनाई जा रही है उसके लिए कुछ खबरे भी आपको दिखा देती हूँ पत्रिका की खबर देखी कैस में लिखा है रैसलर्स प्रोटेस्ट, पहलवान उसंग ग्रहमंद्री अमिश्या की दो घंटे चली बैठा क्या अब खत्म होगा इनका धरना खत्म होगा, खत्म हो जाएगा, खत्म हो रहा है यही खबरे चल रही है और एक और देखिए कबर अमरुजाला की इसमें लिखा है कि चार महीने में दो बार धरने पर बैठे पहलवान अमिश्या से मुलाकात के बाद बदली कहानी तो कहानी भी बदल दी गई, धरना भी बदल दिया गया लेकि ना कुछ बदला ना कुछ बदलने वाला यह पहलवानों ने खुछ सामने आकर साप कर दिया है और सबसे बड़ी बात है कि इंडेव्यू एनाई को ही दिया गया है क्योंकि एनाई से ही कैसी कपरे रिकल कर सामने आ रही है आप अच्छे से जानते हैं सब का खंडन कर दिया है और किस तरीके से अमिश्या की चाड़क के निती को कतिक तौर पर पेल कर दिया है आप इस खबर से अंदाजा लगा सकते हैं कहा जाता है ना कि फ्रेम में अमिश्य अब तो खेल पल्टेगा कहानी बदलेगी ना खेल पल्टा है ना कहानी बदली है इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है जिस तरीके से फेक न्यूस चलाई जा रही हो शाक्षी मलिक में कुछ सामने आकर मोर्चा समाला है सब का खंडन किया है और अमिश्या की चाड़क क चिनीती पर जो बाते हो रही थी वो जो पेल होती वेजस तरीके से दिखाई दे रहे हैं उस पर इन सब पूरी खबर पर आपका क्या कहना है आपकी क्या राए हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिकें वीडियो को जादा से जादा शेर करें सब्सक्राइब को दबाया कि जरूर दो